वहीं इथोपिया के अदीस अबाबा से Nairobi जा रही इथोपियन एयरलाइंस की एक फ्लाइट उड़ान भरने के छह मिनट के अंदर ही क्रैश हो गई, जिसमें सभी एक सौ सत्तावन लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में चार भारतीय भी शामिल हैं। मृतकों में एक सौ उनचास पैसेंजर और आठ क्रू मेंबर्स शामिल हैं। इथोपियन एयरलाइंस हादसे में मरने वालों में कनाडा, चीन, अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और इथोपिया के नागरिक भी शामिल हैं। इथोपिया के प्रधानमंत्री ने विमान हादसे की पुष्टि की है। इथोपिया एयरलाइंस का ये विमान स्थानीय समय से सुबह आठ बजकर अड़तीस मिनट पर अदीस अबाबा से उड़ान भरा था और सुबह करीब आठ बजकर चवालीस मिनट में उसका संपर्क टूट गया। राहत और बचाव अभियान जारी है। आपको बता दें कि इट ईटी तीन सौ दो राजधानी अडीस से करीब 60 किलोमीटर दूर बिशोफ्ट शही में यह हादसा हुआ है। एयरलाइंस ने बताया है कि जिस प्लेन में हादसा हुआ वह सात सौ सैंतीस आठ सौ मैक्स था। इस विमान हादसे में जिन चार भारतीयों की मौत हुई है उनमें शिखा गर्ग भी शामिल है, जो पर्यावरण मंत्रालय में सलाहकार के पद पर तैनात थी और यूएनडीपी से जुड़ी हुई थी। वो संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण कार्यक्रम की एक बैठक में शामिल होने के लिए जा रही थी। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने ट्वीट कर ये जानकारी दी है। हादसे में मारे गए अन्य भारतीयों के नाम वैद्या पांगेश भास्कर, वैद्या हंसेन अंगेश एंड मनीषा शामिल है।